Welcome dear learners in chemistry class. Today we are going to discuss degree of hardness. Hardness जो कि हम अपने पहले लेक्चर में भी डिस्कस कर चुके हैं, ऐसा वाटर जो सोप के साथ lather consuming soap consuming capacity show करता है या लादर फॉर्मेशन नहीं देता है, ऐसे वाटर को हम हार्ड वाटर और प्रॉपर्टी को हम हार्डनेस कहते हैं। जब कभी भी हमारे वाटर में कैल्शियम, मैग्नीशियम या अदर हैवी मेटल के सॉल्ट्स प्रेजेंट होंगे तो वाटर हार्डनेस शो करेगा। तो आज हम समझने जा रहे हैं what is degree of hardness. Degree of hardness कहें या हम इसे कहें hardness in terms of equivalent of calcium carbonate. Hardness in terms of equivalent of calcium carbonate is also known as degree of hardness. तो समझते हैं degree of hardness क्या है या hardness in terms of equivalent of calcium carbonate क्या है। डियर लर्नर्स, जो हार्डनेस होती है that is always calculated in terms of equivalent of calcium carbonate. जब कभी भी हमें किसी भी सैंपल की, वाटर सैंपल की हार्डनेस निकालनी होती है तो हमें उसके दिए हुए सॉल्ट्स जो कि हार्डनेस के लिए रेस्पॉन्सिबल हैं, उनको जो भी मात्रा दी हुई है उनकी, जो भी अमाउंट दिया हुआ है उनका, उसको हम हमेशा कैल्शियम कार्बोनेट equivalent में ही कन्वर्ट करते हैं। बट कैल्शियम कार्बोनेट में ही कन्वर्ट क्यों करते हैं, इसके दो बेसिक रीज़न हैं। Hardness is always calculated in terms of CaCO3 equivalent. हम जानते हैं कैल्शियम कार्बोनेट जो खुद हार्डनेस के लिए रेस्पॉन्सिबल नहीं है, लेकिन जब भी कोई सॉल्ट हमारे वाटर में प्रेजेंट है और हार्डनेस प्रोड्यूस कर रहा है तो उसको हम कैल्शियम कार्बोनेट equivalent में कन्वर्ट करते हैं, फिर उसकी हार्डनेस हम निकालते हैं। तो कैल्शियम कार्बोनेट में ही क्यों निकालते हैं? There are two basic reasons for using CaCO3 only. Number one, calcium carbonate CaCO3। जो कैल्शियम कार्बोनेट है, इससे कैलकुलेशन जो होती हैं वो बहुत इजी हो जाती हैं, क्योंकि इसका जो मॉलिक्यूलर वेट है वो एग्जैक्टली हंड्रेड है। कैल्शियम कार्बोनेट अगर हम देखें तो कैल्शियम फोर्टी, कार्बन ट्वेल्व, ऑक्सीजन 16। तो अगर हम इसको देखेंगे तो ये 100 निकल के आता है, जो कि कैलकुलेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इजी हो जाता है। और अगर हम इसका equivalent weight देखें तो मॉलिक्यूलर मास अपॉन केटायन पर कितनी वैलेंसी है, 2, जो कि हो जाएगा 50। तो जिसकी वजह से क्या हुआ, कैलकुलेशंस इजी हो गई। दूसरा क्या बेसिक रीजन है, जो कैल्शियम का-, कार्बोनेट है that is most insoluble precipitate. जो CaCO3 है वो मोस्ट इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेट बनाता है, जिसकी वजह से इसको यूज़ किया जाता है हार्डनेस को कैलकुलेट करने में। तो जो हमारे सैंपल हैं, उन सैंपल में जो भी हार्डनेस प्रोड्यूसिंग सॉल्ट्स हैं उनको हमेशा कैल्शियम कार्बोनेट equivalent में कन्वर्ट किया जाता है। कैल्शियम कार्बोनेट ही क्यों चूज़ किया गया, इसके ये दो बेसिक रीजंस हैं। कैलकुलेशंस इजी हो गई, कैल्शियम कार्बोनेट जो है वो मोस्ट इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेट बना रहा है। अब वो कौन सा फॉर्मूला है जिससे कि हम कैल्शियम कार्बोनेट equivalent में कन्वर्ट करेंगे? इसका फॉर्मूला है mass of hardness producing salt into equivalent weight of CaCO3 upon equivalent weight of hardness producing salt. ये वो फॉर्मूला है जिसके थ्रू हम किसी भी सॉल्ट जो हमारे सैंपल में प्रेजेंट है और हार्डनेस प्रोड्यूस कर रहा है उसको हम CaCO3 equivalent या कैल्शियम कार्बोनेट equivalent में कन्वर्ट कर सकते हैं और उसकी degree of hardness निकाल सकते हैं। तो जो भी आपको सॉल्ट दिया हुआ है, सपोज मैंने कहा कि मेरा एक वाटर का सैंपल है जिसमें कैल्शियम क्लोराइड प्रेजेंट है सपोज 2 मिलीग्राम पर लीटर, तो अगर उस 2 मिलीग्राम पर लीटर की या कैल्शियम क्लोराइड की मुझे degree of hardness निकालनी है तो मुझे उसे कैल्शियम कार्बोनेट equivalent में कन्वर्ट करना होगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसा मैंने कहा कि मेरे वाटर सैंपल में CaCl2 है 2 मिलीग्राम पर लीटर, तो मैं इसको कैल्शियम कार्बोनेट equivalent में कन्वर्ट करूंगी और इसकी degree of hardness निकालूंगी। फॉर एग्जांपल इसका CaCO3 equivalent अगर हम देखें तो mass of hardness producing salt जो कि है दो मिलीग्राम एक लीटर में, तो ये हुआ two into equivalent of CaCO3 जो हमने देखा हमेशा फिफ्टी होगा, या हम इसे कर सकते हैं hundred upon two upon equivalent of hardness producing salt. तो हार्डनेस प्रोड्यूसिंग सॉल्ट मेरा कौन सा है, CaCl2। अगर इसका हम देखें तो कैल्शियम का मास होगा चालीस, इसका Cl का होता है थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, तो अगर हम दो क्लोरीन का देखेंगे तो Cl का देखेंगे दो, तो ये हो जाएगा seventy one plus forty triple one. तो ये इसका मॉलिकुलर मास है, लेकिन अगर हम equivalent weight देखेंगे तो कैल्शियम की वजह से इसमें क्या होगा, अपॉन टू होगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे ट्रिपल वन अपॉन टू, तो ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा। अगर आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो जो भी इसका आंसर आएगा that will be the degree of hardness of C A C O, CaCl2। जैसे कि इसका आएगा one point eight zero one eight. So this will be the degree of hardness of calcium chloride in that sample. तो इस तरीके से हम कैल्शियम कार्बोनेट equivalent में अपने सैंपल का जो हार्डनेस निकालते हैं वो पहले उसको कैल्शियम कार्बोनेट equivalent में कन्वर्ट करते हैं अपने सॉल्ट्स को। इस तरीके से हमने सीखा कि किसी सॉल्ट को कैल्शियम कार्बोनेट equivalent में कैसे कन्वर्ट किया जाता है। बट हमें प्रॉब्लम आई कि हम किसी भी सॉल्ट का या किसी भी हमें दिए हुए कंपाउंड का हम equivalent weight कैसे निकालें। So how we can calculate equivalent weight. इसको हम इस तरीके से समझ सकते हैं, equivalent weight of salt क्या होगा, equivalent weight of Acid क्या होगा अगर हमें कोई दिया हुआ है तो, equivalent weight of base क्या होगा जो भी हमारे सैंपल में अवेलेबल है। तो इसको कैसे कैलकुलेट किया जा सकता है? तो डियर लर्नर्स, हमें जिस भी कंपाउंड या वो सॉल्ट हो या एसिड हो या बेस हो, जिसका भी हमें equivalent weight निकालना है, सबसे पहले हमें उसका मॉलिक्यूलर वेट निकालना होगा, वो जो भी है। तो सबसे पहले हमें उसका मॉलिक्यूलर वेट निकालना होगा, अगर वो सॉल्ट है तब भी, अगर वो एसिड है तब भी, और अगर वो एक बेस है तब भी हम तभी आगे उसका equivalent weight निकाल सकते हैं जब हमें उसका मॉलिक्यूलर वेट पता हो। तो अगर वो एक सॉल्ट है और हम उसका equivalent weight निकालना चाहते हैं तो हमें मॉलिक्यूलर वेट में वैलेंसी से डिवाइड करना होगा। जैसे कि आपने देखा कैल्शियम कार्बोनेट था या कैल्शियम क्लोराइड था, वहाँ मैंने उसके मास में दो से डिवाइड किया क्योंकि कैल्शियम की कितनी वैलेंसी है, दो।
अगर वो एक एसिड है तो उसको हमें डिवाइड करना होगा उसकी बेसिसिटी से। आप जानते हैं बेसिसिटी क्या होगी? Basicity means replaceable H plus ions. इसी तरीके से आप बेस का भी समझ चुके होंगे। अगर हम किसी बेस की equivalent वेट निकालना चाहते हैं तो हमें डिवाइड करना होगा उसकी एसिडिटी से। Acidity means replaceable replaceable OH minus ions. तो इस तरीके से हम किसी भी कंपाउंड का निकाल सकते हैं equivalent वेट। आई होप आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। Thank you.